है गाइस वेलकम बैक तो वीडियो आज की इस वीडियो में हम जो बेसिकली बात करेंगे एक कमेंट आया था मुझे कि आकाश और एलेक्ट्रोनिक्स और एलेक्ट्रिकल की जो है वो रेगुलेटर का कनेक्शन भी चींज हुआ या नहीं तो देखे टेक्नॉलोजी बहुत स्ट्रॉंग हो गई है लोगों को बहुत छोटे चोटे डाउट्स होते हैं उन डाउट्स को क्लियर करना हमारे आखास टूट्रि और एलेक्ट्रोनिक्स जो है यह दोनों भी रेगुलेटर का कनेक्शन किस तरीके से तो हमारे घरों में आपको पता ही होगा कि जो है ना वो टू थर्टी वोट्स की बिस्निस अप्लाई होती है और हमें जो है फेस और नूट्रल जो हो मिलता ठीक है तो यह हमारा फेस हो ग पर इस तरीके से ही मैं आपको बता रहा हूं तो यह हमारा दो मेंज अप्लाई ओगी ठीक है इसमें तू थर्टी वोट्स हमें जो है घर पर मिल जाता है तो फेस का कनेक्शन इस इन दोनों के बीच में स्विचिंग का भी connection होता है तो switch का connection में आपको बता देता हूं कि switch का connection किस तरीके से होता है let's suppose कि यह हमारी switch है तो यह हमारी switch हो गई और यह switch का भी connection में आपको बताऊंगा तो फैल है किस तरीके से होता है दिखे जो हमारा fan का यहां पर हमने face video दिया है वो हमारा सीधा यहां पर चला जाएगा fan के switch के नीचे वाले भाग में ठीक है यह switch के हमारे नीचे वाले भाग में चलेगा अब उपर वाले भाग से हमारा जो face है वो क्यूंकि जब switch on होगी तो वह भी face ही कहलाएगा तो यहां से यह चली जाएगा हमारा सीधा fan में ठीक है अब fan से क्या होगा कि यहां से हमारा जोए एक न्यूट्रल एक वायर आएगा जो कि सीधा आएगा हमारे रैगुलेटर रैगुलेटर में आपको दो इंटर्नेल जब आप इसे open करोगे तो दो connection देखने को मिलेंगे और वो connection सीधा हमारा जाएगा कहां पर यहां से होता हु देखने इस तरीके से पुरा overall connection होता है यहां पर हमारा जो 240 वोर्ट्स का जो है ना 240 वोर्ट्स 50 हर्स की जो supply हमारे घरों में आती है वो supply के base पे जो है ना यह connection आपको करना होता है देखने यह connection करोगे आप तो इस तरीके से यहां से जो इक्ट्रों को flow होता है फैन ओन ओन तो ओन ठीक है ओन ने के बाद यहां पर supply जाए कि लेकिन न्यूट्रल की supply जो होता है वह हमेशा कम करके accelerate में मतलब जो एना accelerate करके मिलती है तो ऐसे में क्या होता है यहां पर जो voltage drop करने या resistance इसके उपर मैंने वीडियो बनाई या working के उपर तो आप उसे जाके देख सकते हो उस वीडियो की link जो आप आई बिटन में मिल जाए कि सेम इस तरीके का connection होता है सेम तो सेम यहां पर आपको जो है ना face में भी यही चीज़े करनी है कुछ extra नहीं है यहां अगर electronics की बात कर लेकि कि कि यह किसी का doubts था मैं वीडियो बना रहा हूं यहां पर देखिये यह इस तरीके से हमारे fan में चले जाता है यह connection और यह electronics में इसे भी आपको दो वायर जोए वह मिल जाएंगे यह fan से दूसरा वाला वायर हमारा निकलेगा ठीक है और यह input करेगा हमारे यहां पर इसमें और यहां से जो है ना output निकलेगा हमारा वो जाएगा सीधा यहां पर अब यह simple तरीका एकदम समझाने का अगर आपको switch काट switch लगानी है तो switch को यहां पर से कट करो यहां पर switch लग जाएगी ठीक है यहां पर यह दोनों को वायर को काट के और switch अप लगा सकते तो इस तरीके से पूरा switch का connection होता है आप समझ गया होंगे क्यूंकि जिस अब कुछ द्यान नहीं देना पड़ता क्यूंकि एक कमेंट आया था मुझे इसलिए मैं यह वीडियो बना रहा हूं तो अगर आप वीडियो से कुछ समझाओंगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना और मैं ऐसे वीडियो बनाते रहता हूं electrical से जिसे आप बहुत कि कि अजियो आया था हूं कि Ande